अडानी के लिए पैसा है तो किसान के लिए पैसा क्यों नहीं है? खेत मजदूर के लिए पैसा क्यों नहीं है?
वो पेट की आग को कैसे बुझाएगा, वो कहानियाँ नहीं, वो हमारा जीवन है और उस जीवन को बचाने के लिए आज हम यहाँ पर हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं, एक समंदर उतरा है। भारतीय राजनीति में अक्सर कहा जाता है कि उसकी तस्वीर मैदानों ने बदली है। कभी पटना के गांधी मैदान ने बदली थी, आज दिल्ली का Ramlila Maidan है।
देखिए, एक पूरे कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी से तक और अटक से लेकर कटक तक किसान की एक प्रॉब्लम है और मजदूर की भी एक ही प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम इस अमृत काल में बहुत ज़्यादा भयानक रूप से आई है और वो पहली बार हुआ है ऐसा हमारे देश में जब अस्तित्व का संकट है, जीवन का संकट है। अब सवाल ये नहीं है कि वो कौन आगे बढ़ेगा और बच्चे पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे, अब ये कि जो अभी तक हासिल कर लिया था वो भी बचेगा कि नहीं बचेगा। लगभग साढ़े तीन हज़ार किसान हर रोज़ अपनी खेती को छोड़ रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? रोजगार तो है नहीं। लगभग डेढ़ सौ, दो सौ के आसपास, एक सौ सैंतीस के आसपास दिहाड़ी मजदूर हर महीने आत्महत्या कर रहे हैं। ये वही किसान है जो बेदखल होकर वहाँ पर गया था। तो ये जो दर्द है वो चाहे वो तमिलनाडु हो, चाहे वो कर्नाटक हो, चाहे छत्तीसगढ़ हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, ये दर्द एक जैसा है। हमने पाँच सितंबर से लेके पाँच अप्रैल तक, महत्वपूर्ण ये नहीं है कि इस रैली में हम लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए, महत्वपूर्ण ये है, महत्वपूर्ण ये है कि पाँच सितंबर से लेकर आज तक हम लोग कम से कम एक डेढ़ लाख गाँव में पहुँचे कम से कम, और जितने भी औद्योगिक क्षेत्र हैं वहाँ पर पहुँचे और हमने एक बात समान रूप से पाई है कि उसने वोट किसको दिया था, वो अपना गमछा किस रंग का पहन रहा है, ये महत्वपूर्ण नहीं है। ऐसी कोई भी सभा, ऐसा कोई भी संवाद नहीं रहा जिसमें किसी भी एक आदमी ने कहा हो कि आप गलत कह रहे हैं। साफ साफ शब्दों में कहा कि ये सर्वाइवल का सवाल है, अडानी के लिए पैसा है तो किसान के लिए पैसा क्यों नहीं है, खेत मजदूर के लिए पैसा क्यों नहीं है।
पहली बात हमें ये समझने की जरूरत है कि खेत मजदूर वो इंसान है जो रोज काम करता है और रोज खाता है। दिल्ली आना उनके लिए अपने आप में एक बलिदान है, इसलिए कि वो अपने चार दिन की, पाँच दिन की दिहाड़ी छोड़ रहे हैं और दिहाड़ी छोड़कर आना, आर्थिक नुकसान उठाना से पता चलता है कि कितने कटिबद्ध हैं, प्रतिबद्ध हैं और किस आशा के साथ आ रहे हैं। जब कोई महाराष्ट्र के जालना से चलता है, परतूर से चलता है, नासिक से चलता है, नंदुरबार जो हमारा ट्राइबल इलाका है वहाँ से चलता है, सहरसा से चलता है, तो वो एक आश लेके चलता है कि जो हम उसने चर्चा की थी कि मनरेगा के अंदर उसको काम मिलेगा, जो उसने चर्चा की थी कि जो कोई कानून नहीं उसके जीवन को नियंत्रित करने के लिए वो कानून बनेगा खेत मजदूरों के लिए, वो उस सपना वो देखकर आता है। वो सपना देखकर आता है कि आज जो कोशिश की जा रही है कि महाराष्ट्र के डिपो के अंदर आपको राशन नहीं मिलेगा, उसके बदले पैसे देंगे, वो बैंक के अंदर जाएंगे और उसका जो डर है वो यहाँ के डर दूर होगा। नटशेल में जो अपनी उसकी जीवन की समस्याएं हैं, जो जिंदा रहने की वो समस्याएं से जूझ रहा है, वो सपना लेके आता है कि दिल्ली के अंदर जाएगा, इनकलाब का नारा लगाएगा। वो नारा लगाते हुए जो उसकी चुनी हुई सरकार है वो उसके प्रति जवाबदेह होगी और इन दिक्कतें जो उसके जीवन के अंदर हैं वो कम होगी और एक आम इंसान एक सम्मानपूर्ण जीवन जो उसका हक है भारतीय नागरिक होने के नाते, वो जीने का हक उसको मिलेगा।
ये जो आप लोगों ने कहा कि छब्बीस हज़ार रुपये जो है सैलरी दीजिए, ये छब्बीस हज़ार का फिगर कैसे आया? ये तीस हज़ार क्यों नहीं है, पैंतीस हज़ार क्यों नहीं है, बीस हज़ार क्यों नहीं है?
अभी देखिए, हमने छब्बीस हज़ार की गिनती ऐसे किया कि हमारा देश में न्यूनतम वेतन को अंदाज़ा लगाने के लिए एक फार्मूला है। एक घर में अगर जो भी मजदूर हैं, उसका बीवी और दो बच्चे को मिला के उन चार लोगों के लिए जो सबसिस्टेंस लेवल की जो भी ज़िंदगी गुजारने के लिए, खाने के लिए चाहिए कैलोरीज 2700 कैलोरीज, वो 2700 कैलोरीज को खरीदने के लिए अभी के दाम में कितना होगा वो गिनती करेंगे। और उन लोगों के जो सुप्रीम कोर्ट भी एक तीर्प भी है, वो जजमेंट ये बोलता है कि जो हमने कैलकुलेट करते हैं 2700 कैलोरी चार लोगों के ऊपर, उसके ऊपर पैंतीस प्रतिशत और भी लगाना है, क्योंकि उनके आ, वो रिटायरमेंट के बाद उनके जो भी व्यवस्था है उसके लिए और उनके स्वास्थ्य के लिए, उनके शिक्षा के लिए, वो सभी के लिए वो सब फार्मूला जो है रप्तकोश जजमेंट के ज़रिए वो फार्मूला को जोड़ते हुए वो फार्मूला से हमने ये तय किया है छब्बीस हज़ार हमारा आज का न्यूनतम वेतन होना है। मगर हम जब न्यूनतम वेतन छब्बीस हज़ार मांग रहे हैं, ये जो सरकार है ये वेजेस की जो कोड वेतन संहिता जो लाई है, सभी वेजेस के बारे में जो भी शासन थे उसको रद्द करके जो एक शासन लाया है वो वेजेस कोड के ज़रिए, उसमें न्यूनतम वेतन को छोड़िए, वो फ्लोर लेवल मिनिमम वेजेस बोल दिया है। फ्लोर लेवल मिनिमम वेजेस वो बोलता है एक सौ छिहत्तर रुपया। एक सौ छिहत्तर रुपया तो कितना होता है छब्बीस दिन के लिए, वो भी हम देखना है। मगर ये जो न्यूनतम वेतन का गिनती करने का, कैलकुलेट करने का जो भी रवैया है, वो आज का जो भी इन्फ्लेशन है उसको अंदाजा में नहीं लेता है। इसीलिए हम छब्बीस हज़ार मांगे हैं। वो छब्बीस हज़ार भी ऐसे आया जैसे आपने पे कमीशन में, सेवेंथ पे कमीशन में जो आपने मिनिमम वेजेस को कैलकुलेट किया न्यूनतम वेतन सरकारी कर्मचारी के लिए, उसके ऊपर ही हमने लगाया है अंदाज। वो छब्बीस हज़ार के बिना कैसे जी सकता है कोई, ये भी है। और, और एक मुद्दा और भी है इसमें, तो आप ये लोगों को गिनती करते हैं हस्बैंड वाइफ और दो बच्चों को, उसकी माँ बाप की क्या राय है, क्या करेंगे, क्या उनकी देखभाल नहीं करना है?
मगर पार्लियामेंट ने जब यूपीए की सरकार था उस समय में तो माँ बाप को देखभाल करने के लिए भी अगर उनको देखभाल करने नहीं दे नहीं होता है बच्चों से, वो मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हैं कोर्ट जाके। जब ऐसा आप शासन वहां लाते हो, मगर न्यूनतम वेतन को अंदाजा करने में माँ बाप को नहीं मिलाते हो, ऐसा बहुत सारे कमजोरियां हैं न्यूनतम वेतन को कैलकुलेट करने की जो भी फार्मूला है उसमें। मगर अभी जो फार्मूला है उसके जरिए अगर आपने वो कैलकुलेट किया तो भी छब्बीस हजार आ जाता।
देखिए, ये भ्रम वाली बात है। इस सरकार के बारे में हम ये हमसे कहा गया था जब 26 नवंबर 2020 को हम दिल्ली के बॉर्डर्स पे आए थे, तब कहा गया था कि वो सुनता नहीं है किसी की भी, अपनी करता है। हम लोगों ने कहा था कि अगर हम अपनी पे डट जाते हैं तो अच्छे अच्छों को झुका लेते हैं, तानाशाहों को भी। और तेरह महीने अठारह दिन की लड़ाई के बाद इनको ब्रह्मा जी को झुकना पड़ा था। उसी तरीके से 2015 में जब ये भूमि अधिग्रहण का कानून लेकर आए थे, झुकना पड़ा था। सवाल ये है कि आप में डिटर्मिनेशन कितना है, आप में संकल्प कितना है, और ये जो संकल्प है अभी तक किसान का, खेत मजदूर का था, आप पाएंगे कि इसमें कम से कम 50 परसेंट के आसपास महिलाएं होने वाली हैं। तो अगर ये संकल्प इतना व्यापक हो जाएगा तो झुकना पड़ेगा, ऐसा नहीं है वो झुकते हैं।
ये जो है राजनीति को बदलने की कवायद है, क्या ये ओवर कॉन्फिडेंस है?
बिल्कुल नहीं, और ये ना तो शुरुआत है और ना अंत है। हम ये बोल रहे हैं कि ये प्रक्रिया है, एक ये प्रक्रिया है। आप इससे पहले देखिए किसान आंदोलन के अंदर मजदूर खेत मजदूर इकट्ठे, उससे पहले 2018 का एक बड़ा आंदोलन जो इसी दिल्ली ने देखा था, जिसके बाद से चर्चा ही शुरू हुई थी। मैं इस अपने अनुभव पे बोल रहा हूँ कि 2017 से पहले, 18 से पहले ऐसा लगता था कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जो बोल देते हैं वही आ, पत्थर की लकीर है, वो जो बोल देते हैं वो वापस नहीं हो सकता है। और उस समय जो उनकी खासियत थी विभाजन की, सांप्रदायिक ताकतों की जो विभाजन की नीति थी वो सफल हो रही थी। नौजवान मांगते थे रोजगार, वो उनको खालिस्तानी बोलते थे, वो उनको नक्सली बोलते थे और उनको हिंदू मुस्लिम करते थे। मैं उस अनुभव से बोल रहा हूँ कि 18 के आंदोलन के बाद, 20 के आंदोलन के बाद जो किसानों के बिल थे वो चर्चा में आए। मीडिया जो कभी चर्चा नहीं करता था वो बेजर वेज कोड की चर्चा कर रहा है, वो चर्चा कर रहा है कि खेत मजदूर के सुसाइड हो रहा है। इस बदलाव की मैं आशा कर रहा हूँ और ये बदलाव की आशा मुझे हुक्मरानों से नहीं है, ये बदलाव की आशा जो मेरा सर्वहारा वर्ग है, खेत मजदूर है, किसान है, मजदूर है, उसके आंदोलन के उस पर बोल रहा हूँ। ये कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, ये बढ़ती हुई प्रक्रिया है और इससे भी जो हम आंदोलन का आह्वान करेंगे उसके बेस पे मैं ये बोल रहा हूँ।
अभी क्या है देखिए, वो कोविड लॉकडाउन से पहले भी हमारी जो देश की अर्थव्यवस्था थी नव उदारवादी आर्थिक प्रणाली के जरिए वो बहुत ही पीड़ित था। अभी कोविड लॉकडाउन के बाद में ये मजदूरों की और मेहनत कश लोगों की ये जो भी संकट है और भी बढ़ गया है।
बहुत सारे लोग जो काम पे थे वो काम को खो गया है और जो भी इंडस्ट्रीज थे वो इंडस्ट्रीज भी क्लोज हो रहा है। जो भी जीवनाधार के लिए जो भी पेशा करते थे वो पेशा बंद हो चुके हैं। इसीलिए सभी को यही जीने की ही बहुत मुश्किल हो रहा है। इसीलिए जब हम जा रहे थे सभी लोग वही बोल रहे थे, आप जो काम कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, हमको भी आपके साथ आना है, हमको भी लड़ना है, ये नीतियों को बदलना है, ऐसे बोल रहे थे। ये तो हमारा जो नीचे ग्रास रूट लेवल पे हम जाते थे उस समय में हमको ये अनुभव हुआ है।
अभी ये जो रामनवमी वाले सवाल को लेकर जो आरएसएस की टूल किट ने एक जैसे दंगे भड़काने की कोशिश की है, उस मामले में भी ये बहुत कामयाब रही है कि लोगों के दिमाग में ये बात आई है कि वो एकता को तोड़ रहे हैं और उस टूटती हुई एकता को जोड़ना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो एकता को जोड़ने की चिंता पैदा हुई है, ये चिंता इस इस अभियान की सबसे बड़ी खासियत है। और ये मेरे ख्याल से पिछले कई वर्षों में शायद आज़ादी के बाद पहली बार हुआ है जब मजदूर और किसान दोनों जो प्रोड्यूसिंग क्लासेज हैं वो एक साथ आए हैं, खेत मजदूर हमारे साथ आए हैं। वरना ये कहा जाता था कि किसान के बीच में, खेत मजदूर के बीच में अंतर्विरोध है, वो अंतर्विरोध दूर हुआ है, किसान और खेत मजदूर साथ साथ आए हैं। मैंने बड़े किसानों के भी के मुंह से भी ये बात सुनी है कि हमारा खेत मजदूर के साथ झगड़ा क्या है, अगर हमारी एमएसपी बढ़ जाती है तो खेत मजदूर को देने के लिए पैसा है हमारे पास। तो ये जो एहसास पैदा हुआ है कि उनका दर्द भी हमारा है, ये इसकी बहुत बड़ी कामयाबी है। इस पूरे अभियान ने ये रैली जो आज आह्वान देने वाली है, ये हिंदुस्तान के वर्किंग क्लास और कौमी एकता के मामले में एक माइलस्टोन साबित होने वाला है।
ये लाख कहानियाँ करोड़ों लोगों का प्रतिनिधित्व करती हैं। लोगों को वो कहानियाँ लगती हैं, उनको लगता है कि शायद मुंशी प्रेमचंद्र का कोई वो उपन्यास पढ़ रहे हैं, पर वो मुंशी प्रेमचंद्र का उपन्यास हमारे जीवन से उभरता है। जब एक मनरेगा वर्कर जिसका मस्टर रूल के अंदर नाम नहीं होता है, जो लड़ाई लड़के मस्टर रूल निकलवाता है और वो हनुमानगढ़ के अंदर वहाँ पे जाता है नौकरी करने, दिहाड़ी लगाने, और जो उसका मेट बोलता है कि आज मेरा फ़ोन काम नहीं कर रहा है, इंटरनेट नहीं कर रहा है, वो बड़ा सपना देख के जाता है कि आज वो काम करेगा, पंद्रह दिन के बाद उसको पैसा मिलेगा, वो कुछ बच्चों को मिठाई खिलाएगा, घर का राशन लाएगा, उसका जो सपना टूट जाता है, वो जब वापिस घर की तरफ आता है मायूस आंखों से दिन के बारह बजे, वो कहानी नहीं, वो हमारा जीवन है। वो जो खेत मजदूर महाराष्ट्र के अंदर जो उसको ठेकेदार दस हज़ार रुपया अग्रिम दे देता है और उसको खेत के गन्ने पे काम करना पड़ता है, क्योंकि वो आज की डेट में बंधुआ मजदूरी नहीं है, पर वो बंधुआ मजदूरी से कम नहीं है। उसके घर में किसी की मृत्यु हो जाती है पर वो नहीं जा सकता है, क्योंकि जब तक वो काम पूरा नहीं होगा वो नहीं जाएगा। पूरे का पूरा जब आपका मराठवाड़ा का एरिया, आपका मध्य प्रदेश का एरिया डिस्प्लेस होता है, जाता है अपने घर छोड़कर चार महीने के लिए, पाँच महीने के लिए कर्नाटका के अंदर, महाराष्ट्र के, पश्चिमी महाराष्ट्र के अंदर गन्ने के खेत के अंदर काम करने के लिए, उनके बच्चे, पढ़ने वाले बच्चे जब खेत के अंदर उनके साथ गन्ने तोड़ते हैं तो हमें शक होता है कि भारत के अंदर कोई चाइल्ड लेबर का कानून भी है, क्योंकि वहीं पुलिस होती है, वहीं प्रशासन होता है। ये अनेकों कहानियां हैं, अनेकों कहानियां हैं। अब डर है, अब जो डर रहा है कि डिपो से जो उसको 10 किलो राशन मिलता था उसी जगह पैसा मिलेगा, और उसको डर ये हो रहा है कि उज्ज्वला के अंदर बहुत बड़ा सपना दिखाया था कि सब्सिडी आएगी, वो कब ढाई सौ रुपये से पच्चीस रुपये तेरह रुपये पे हो गई है, क्योंकि वो रोज़ हमारी तरह इंटरनेट पे अपना बैंक नहीं दे सकता है। दो साल बाद वो जाता है बैंक के अंदर कि एक हज़ार रुपया आएगा, वो निकालेगा और पता चलता है वहाँ दो सौ रुपया है। वो जो सपना टूटता है और जो डर है कि वो पेट की आग को कैसे बुझाएगा, वो कहानियाँ नहीं, वो हमारा जीवन है और उस जीवन को बचाने के लिए आज हम यहाँ पर हैं।